भगवती माँ दुर्गा जी के चौथे स्वरूप का नाम कुष्मांडा है और देवी कुष्मांडा अपनी मंद मुस्कान से ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इन्हें कुष्मांडा देवी कहा जाता है। माँ कुष्मांडा के बारे में कहा जाता है, पूरे ब्रह्मांड को खुद नियंत्रित करती हैं। जब पूरे दुनिया में अंधकार का कब्जा था, तब उन्होंने अपनी मुस्कान की छटा बिखेर पूरी दुनिया में रोशनी फैला दी। और यह वही है जो सूरज को इतनी शक्ति देती हैं कि वह चमक सके। इस देवी का वास सूर्यमंडल के भीतर लोक में है। सूर्यलोक में रहने की शक्ति क्षमता केवल इन्हीं में है, इसीलिए इनके शरीर की कांति और प्रभा सूर्य की भांति देदीप्यमान है। इनके ही तेज से दसों दिशाओं अलौकिक है। इन देवी की सवारी सिंह है और इन्हें कुम्हड़े की बलि बहुत प्रिय है और आज के दिन से ही बलि शुरू हो जाती है। ये देवी बहुत कम आपके ता, तामझाम, यानी आप बहुत सिंपल तरीके से भी अगर इनकी पूजा करते हैं तो बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं, आशीर्वाद देती हैं। माँ कुष्मांडा आठ भुजा से युक्त हैं और अष्टभुजा के नाम से भी जाना जाता है माँ को। देवी एक अपने एक हाथ में कमंडल, धनुष, बाण, कमल के पुष्प, अमृत से भला कलश, चक्र और गदा, और देवी के आठवें हाथ में कमल फूल का बीज का माला है। यह माला भक्तों को सभी प्रकार की रिद्धि सिद्धि देने वाला है, इसलिए आज के रात चौमुखी दिया जरूर जलानी चाहिए। देवी की उपासना DurgaPuja के चौथे दिन करना चाहिए और तमाम तरह के रोग, कष्ट, शोक, आयु या फिर यश की प्राप्ति होती है। जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं, रोगों से मुक्ति मिलती है और भक्तों के समस्त शोक नष्ट हो जाते हैं। इनकी भक्ति से आरोग्य का वरदान मिलता है। इसलिए इस दिन अत्यंत पवित्र और शांत मन से मां कुष्मांडा की उपासना संपूर्ण विधि विधान से करनी चाहिए। मां कुष्मांडा को अगर आप पान के पत्ते पर गुलाब की पंखुड़ी रखकर अर्पित करते हैं तो माता बहुत प्रसन्न होती हैं और जीवन की तमाम परेशानियों का अंत भी करती हैं। इस उपाय को आप, आपके घर में बच्चे हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनके हाथों जरूर कराइए। उनकी बुद्धि बहुत ज़्यादा प्रखर होगी, पढ़ाई में मन लगेगा, पढ़ा हुआ याद रहेगा और आगे चलकर दुनिया में आपका नाम रोशन करेगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।